Hello friends, welcome to nature secret. Friends, तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अपनी night Hair care routine. और इस रूटीन को करने के लिए हम बनाने वाले हैं एक ऐसा हेयर ऑयल जो आपके बालों के लिए बहुत ही हेल्दी होने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बनाते हैं ये हेयर ऑयल। तो फ्रेंड्स, जो हेयर ऑयल आज हम बनाने वाले हैं उसमें हम यूज़ करने वाले हैं एलोवेरा का। आपको तो पता ही है एलोवेरा के गुण, चाहे वो स्किन के लिए हो चाहे वो हेयर के लिए हो। साथ ही हम इसमें ऐड करने वाले हैं फेनुग्रीक सीड्स, जो कि होता है मेथी के दाने। साथ ही हम इसमें ऐड करने वाले हैं कलौंजी, जिसे हम इंग्लिश में ओनियन सीड्स भी के नाम से जानते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखिएगा। इसमें मैं आपको एक चीज़ और ऐड करने वाली हूँ जो मैं वीडियो के साथ में ही बताऊँगी। और अगर आप इस वीडियो को पूरा नहीं देखेंगे तो आपको इसके पूरी जानकारी नहीं मिलेगी, और पूरी जानकारी नहीं मिलेगी तो वो आपके इस हेयर के लिए बहुत प्रॉब्लम कर सकती है। तो आपको इस वीडियो को पूरा देखना है और छोटी-छोटी बातों को ध्यान रखना है जो मैं इसमें बताने वाली हूँ, जिससे कि आप अपने बालों की ग्रोथ, साथ ही आपके बालों को हेल्दी, शाइनी और लॉन्गर, थिकर बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया था कोकोनट ऑयल। यहाँ पे करीबन एक कटोरी कोकोनट ऑयल लिया था। साथ ही मैं इसमें कलौंजी और मेथी के दाने मिला दूँगी। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है, मेथी में भरपूर मात्रा में पाया जाता है आयरन और प्रोटीन, जो आपके बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो यहाँ पे मैंने मिक्स कर दिया है एलोवेरा, मेथी के दाने और कलौंजी। और इस रेमेडी को बनाने के लिए यहाँ पे मैं एक लोहे की कढ़ाई यूज़ कर रही हूँ, जिसमें भरपूर मात्रा में आयरन होता है और ये सब चीज़ें आपकी इस हेयर ऑयल में मिक्स होने वाली है। साथ ही मैंने यहाँ पे डाला है काली मिर्च, जो आपके बालों के ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा होता है। साथ ही आपके ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है, जिससे आपके बाल हेल्दी और ग्लोइंग होते हैं फ्रेंड्स। तो इस तरीके से धीरे-धीरे करके हम इन सबको चला लेंगे। इसके साथ ही हम इसमें कलौंजी मिला रहे हैं, जो भरपूर मात्रा में प्रोटीन से भरा हुआ होता है और आपके बालों की ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छा होता है फ्रेंड्स। तो हमने यहाँ पे इसे अच्छे तरीके से चला लेना है और इसे तब तक चलाना है जब तक जो एलोवेरा का कलर ग्रीन है वो येलो नहीं हो जाता। तो जैसा कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैं अच्छी तरीके से इन्हें मिला रही हूँ। इसके साथ ही मैंने यहाँ पे एलोवेरा डाला है। एलोवेरा के गुण तो आपको पता ही होंगे। जैसा कि आपको पता है, एलोवेरा का यूज़ अगर हम हेयर पे करें तो हमारे स्कैल्प बड़ी ही सौ बड़े ही अच्छे तरीके से ब्लड सर्कुलेशन फ्लो करती हैं, जिसके कारण से हमारे बालों की बहुत सारी प्रॉब्लम सॉल्व होती हैं।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये बिल्कुल अच्छे तरीके से पक रहा है। फ्रेंड्स, इसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि आपको इसे किस तरीके से अपने बालों में लगाने हैं जिससे आपको इसके बेस्ट रिजल्ट्स मिले। और इस hair oil को आप बिल्कुल अगर आप चाहें तो डेली भी यूज़ कर सकते हैं, इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और कोकोनट का जो गुण है वो भी इसमें ऐड है, जिसके कारण से ये हेयर ऑयल आपके लिए बहुत ही हेल्दी होने वाली है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये हल्की पीली होने लग गई है और थोड़ा और देर तक हम इसे पकाएंगे। तो फ्रेंड्स, इस रेमेडी को आप हफ्ते में दो बार यूज़ कर सकते हैं, आप चाहे तो डेली भी यूज़ कर सकते हैं, इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है फ्रेंड्स। इसी तरीके से हम धीरे धीरे करके पका लेंगे इसे अच्छी तरीके से। और बिल्कुल इसको पकने के बाद हमें इसको बिल्कुल ठंडा होने के लिए छोड़ देना है ताकि ये अच्छी तरीके से ठंडा हो जाए और उसके बाद ही हमें इसे दूसरे कंटेनर में चाहे या बोल में चाहे आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो बिल्कुल ये अच्छे तरीके से ठंडा होने के लिए हमें छोड़ देना है। पीला हो गया है जैसे कि। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने ले लिया है दूसरा बोल और एक पतले कपड़े की सहायता से, कॉटन के कपड़े की सहायता से मैं इसे अच्छी तरीके से इस बोल में छान लूँगी। फ्रेंड्स, ये हर स्किन टाइप के लिए सूट करता है। अगर आपके बालों में डैंड्रफ की परेशानी हो, अगर आपके बालों में हेयर स्कैल्प की परेशानी हो, आपके स्कैल्प में ये नहीं कह सकते हैं कि ये ऑयल बिल्कुल सूट नहीं करेगा, ये हर किसी के हेयर में सूट कर सकता है फ्रेंड्स, है ना। तो बस इसी तरीके से हम इसे जल्दी से छान लेंगे। तो इस हेयर ऑयल को आप डेली भी लगा सकते हैं, अगर आपके पास टाइम नहीं है तो हफ्ते में दो दिन भी लगा सकते हैं फ्रेंड्स। लेकिन हेयर ऑयल करने के पहले आप याद रखें कि आपको अच्छी तरीके से बाल धो लेने हैं। तो बिल्कुल ये बन के रेडी है। तो फ्रेंड्स, इस हेयर ऑयल को आप नाइट में भी यूज़ कर सकते हैं। नाइट में यूज़ करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि ये रात भर आपके स्कैल्प में अच्छे से नरिश हो जाएगा और आपके सारे बेनिफिट्स आपको इसके मिलने वाले हैं। तो चलिए अप्लाई करके बताती हूँ मैं आपको कि इसे किस तरीके से अप्लाई करना है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने हेयर ऑयल को एक कंटेनर में ट्रांसफ़र कर लिया था और टाइम जैसा आपको मिलता है तो उस हिसाब से आप इसे अप्लाई करेंगे बालों में। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है ये ऑयल और बस धीरे धीरे करके आपको पूरे स्कैल्प में लगाना है। मेनली आपको इसको स्कैल्प में ही लगाना है जिससे आपको इसके बेस्ट रिजल्ट्स मिले, क्योंकि अगर आपके स्कैल्प में जाता है तो ऑटोमेटिक ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होगा, जिसके कारण से आपके हेयर ग्रोथ अच्छे होंगे। साथ ही अगर आपको बहुत बॉल बाल झड़ रहे हैं तो वो परेशानी भी आपकी दूर होगी।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं, हल्के हाथों से आपको करना है। ये मैं फास्ट फॉरवर्ड में चला रही हूँ, इसलिए ये जल्दी जल्दी हो रहा है, लेकिन आपको बहुत ही हल्के हाथों से अपने बालों में इसका मसाज करना है और पूरे स्कैल्प में अच्छे तरीके से मांग निकाल निकाल के हर तरफ पे स्कैल्प पे लगाना है। इससे क्या होगा कि ब्लड सर्कुलेशन होगा अच्छा आपका हेयर्स में, स्कैल्प में, तो आपके हेयर भी जल्दी जल्दी ग्रोथ करेंगे और साथ ही बहुत ही थिक और लॉन्ग होंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैं अच्छी तरीके से अप्लाई किया है। और नेक्स्ट डे मॉर्निंग आप कोई भी शैम्पू या फिर आपके पास अगर हर्बल शैम्पू हो तो आप हर्बल शैम्पू से इसे अच्छी तरीके से धो सकते हैं। तो बस इसके बाद क्या करना है आपको कि अच्छे तरीके से अपने एक बन बना सकते हैं या फिर इसकी चोटी चोटी बना ले तो भी अच्छा रहेगा। और बस इसी तरीके से आपको अपने night Hair care routine करनी है। देख सकते हैं मैं अच्छी तरीके से पूरे स्कैल्प में मसाज कर रही हूँ ताकि स्कैल्प का ब्लड सर्कुलेशन ऑन हो जाए, क्योंकि एलोवेरा में ऐसे गुण पाए जाते हैं। इसके अलावा जो सारी इंग्रेडिएंट्स हमने इस ऑयल में मिलाई हैं वो सब आपके स्कैल्प के ब्लड सर्कुलेशन को ऑन करेंगी, जिससे कि ये आपके हेयर ग्रोथ में, हेयर थिक करने के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव हेयर रेमेडी है। तो ज़रूर एक बार ट्राई करें और कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि रेमेडी आपको कैसी लगी। इसके साथ ही लाइक करना ना भूलें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। Thank you friends, thanks for watching.